टमाटर काटने की ये मसीन जो पूरे भारत में तहल का मचा दिया है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तो सबसे पहले इस भारी भर का मचीन को देखिए। ये आधुनिक मचीन खेत में लगे कोचई की फसल को मिंटों में ही पौधे से अलग कर देती है। चोकि कोचई की फसल जमीन के अंदर आलू की तरह होती है। तो इसको निकालते समय इसमें मिट्टी भी चिपक कर साथ में आ जाती है। तो ऐसे में इस मसीन में ऐसी व्योस्था की गई है कि कोचई को उखारते साथ पानी में धोते हुए निकलती है। और साथ कोचई को इस टेंकर में डाल दिया जाता है। और ये मसीन कुछी समय में कई एकर में लगे कोचई की फसल को सफाचट कर देती है। दोस्तो अगर इसी कोचई को इनसान अपने हाथों से उखाड़े तो कितने दिन लग जाएंगे। लेकिन ये भारी भरकम मशीन कुछी समय में ये काम पूरा कर लेती है। तो है ना कमाल की मशीन। दोस्तो और दूसरी मशीन है जॉन्डियर का घास कटिंग मशीन। दोस्तो जॉन्डियर कमपनी ये मशीन बहत अड़़ुद है। ये मशीन चुटकियों में हजारों एकड की धास को काट देती है दोस्तों इस मशीन के अंदर चार कटिंग ब्लेड लगे हैं जो हजारों गुना स्पीड में काम करते हैं आप देख सकते हैं ये मशीन कितनी तेजी से पूरे भुट्टे को काट रही है और इसे भूशा बना कर इस टैंकर में भर रही है दोस्तों और जो तीसरी मशीन के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं वह बेहादी अद्भूर है और ये मशीन है टमाटर तोड़ने वाली दोस्तों देखे ये भारी भर का मशीन जो चंद सेकेंड में बड़ा से बड़ा टमाटर का फसल खत्म कर देती है दोस्तों ये मशीन एक फैक्टरी की तरह काम करती है इसमें पट्टी के रूप में लोहे के चैन लगे हैं जिसमें ये टमाटर पेडों से अलग होकर ट्रक में सप्लाई हो रहे हैं देखिए पहले ये मशीन टमाटर के पेडों को उखाड रही है उसके बाद बड़े ही फाइन तरीके से पेडों को अलग करके टमाटर को इस चैन लुमा पट्टे पर भीज रही है और ये मशीन इस काम को इतना बखुवी कर रही है कि एक भी टमाटर फूट नहीं रहे हैं जैसे कि आप जानते हैं पक्के टमाटर कितना कमजोर होते हैं वे जरा से भी दबावत बरदास्त नहीं कर पाते हैं और जल्द ही फूट जाते हैं लेगिन इस मसीन ने कमाल ही कर दिया इतने सारे टमाटर को बड़े तीजी से बीना नुक्षान पहुंचाए पेड़ों से अलग कर रही है और कुछी मिनट में इतने बड़े खेत के सारे टमाटर तोड़ कर इस टैंकर में भरते जा रही है तो है ना कमाल की मसीन दोस्तो वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक जरूर करें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद